अगर क्या होता है अगर हमेशा हमारी प्रोसेस से चलता है अगर हम लोग अच्छे होंगे हैपी होंगे खुश होगे तो हमारा और और अच्छा होगा बड़ा होगा और अगर हम लोग उदात है तो हमारा और भी कम होता जाएगा और हमारा कैसे कांकर Say कल मेंटल और इमोशे अगा। ये एंबुचें से काम करता हूं करता है हमारी चीजिश रॉरप है कि हर चीज एक energy है अगर सपोर्द आपके हाथ में यह फोन है तो आपको यह फोन लग रहा होगा एक solid चीज है लेकिन यह solid नहीं होता है यह energy होती है पूरा जो ब्रहमान है वो एक energy ही है और क्या है और क्या electromagnetic field एक energy है पूरा हर चीज का अपना एक औरा होता है चाहे वो non living thing हो, चाहे वो living thing हो non living thing का भी अपना औरा होता है, living thing का भी अपना औरा होता है जो लोग अपने जीवन में बहुत खुश रहते हैं, बहुत positive रहते हैं उनका औरा बड़ा होता है जो लोग depression में हैं, उदास हैं, परिशान हैं, उनको औरा छोटा होता है लोगों के बीच में जो हमारी energy होती है वही attraction होती है जिस तरह कि आपकी personality होगी आप देखेंगे आपको उन्हीं लोगों वही लोगा आपको attract करेंगे उन्हीं लोगों से आपका बात्चित होगी जैसे अगर आप देखें अगर आप अगर सपोस करें कि अगर आज आप बहुत खुश हैं बहुत अच्छे हैं तो आपके चहरे पे अलग सा glow होता है एक अलग सी खुशी है तो आपका अबहुम अंडल जब आपका अच्छा हो जाता है positive होता है तो आप अंदर से आपके पहना वो वाला नहीं बात कर रही हैं एक अंदरूनी खुशी जब हमारे को होती है तो हमारे चहरा automatically grow करता है अगर हमने चाहिए अपने face पर कुछ लगाया है या नहीं लगाया हमने कैसे भी कपड़े पहने हम very very simple भी है तब भी हम एक अलग भीड में एक अलग हमारी personality बन जाती है अगर आप अंदर से खुश है positive है तो आपका और ऐसा बनता है और अगर आप अंदर से परिशान है दुखी है depression में है तो आपका और फिर depression में आ जाता है low हो जाता है चाहिए आप उसके बाद कितने भी महंगे कपड़े पहन लेजीए कितनी भी महंगी जुएल पॉजिटिव होंगे आपका दिमाग पर अपना control होगा उतना आपका और असी तरीके से नजर आएगा देखो और हमारा positive thinking से हमारा औरा बनता है हम लोग बार बार कहते हैं कि आप लोग positive रहे आप कोई भी अच्छी किताबे पढ़िए आप कुछ भी motivational videos देखे हमेशा आपको यही समझ मैंगा कि positive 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 लेकिन हम कैसे positive रहें ये आपको कोई नहीं यह हमें नहीं समझ आता बस positive रहें पर how कैसे इस जिसके उपर हम काम करेंगे आगे क्योंकि बहुत सारे हमारे अंदर बहुत सारे ऐसे blockages होते हैं, जिसकी वज़े से हम positive रहना तो चाहते हैं, लेकिन हम positive रहने ही पाते हैं, क्योंकि हमारा subconscious mind वहां तक कौचता ही नहीं है, हम conscious mind से काम करते हैं, तो उस चीज़ के उपर क्योंकि internally बहुत सारी blockages होती हैं, हमारे past karma से हमारी life में बहुत सारी blockages होती हैं, past karma in the sense क इसी life में जो हमारे पीचे से, जो हमारे दुख दर्द चले आ रहे होते हैं, जो हम भूल जाते हैं time के बाद, लेकिन उसका एक दर्द, एक निशान जो होता है, वो हमारे साथ चलता रहता है, जिसकी वज़े से हम चाहा कर भी positive नहीं हो पाते हैं, तो वो सब चीज़ों के उपर हम काम करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि mind में कितना वो होता है, mind में बहुत सारे हमारे mind की जो होते हैं, जैसे कि पहला होता है हमारा conscious mind, subconscious mind, super conscious mind, collective mind, और यह हमारा cosmic connections जो हमारे होते हैं, लेकिन आम तोर पे लोग सरफ दो लेवल पर ही का करते हैं एक तो कॉंशिस लेवल पर काम करते हैं क्यों क्योंकि वह अलड़ी बहुत आदा परिशान होते हैं डिप्रेशन होते हैं इंसाइटी होती है आसपस की नेगेटिविटी इतनी जादा उनके उपर हावी हो जाती है कि उनका दिमाग काम करना बंद कर देता है तब हम देरी भी नेगेटिविटी वह बाहर निकलती है और हमारे जो चकराज होते हैं मेल जब वो चकराज पर हमारी पुरी बाज क् chance करने लगते हैं और उसके ऊपर लेवलस पह्यम काम करने लगते हैं क्एले लोग किते हैं हम और आक्ष क fahren को से जब हमा और हम सिर्फ दभी द Gleich स वो हमारा meditations होता है जैसे कि